हेलो फेंज मैं अनामिका मेरे कीजिन में आप सभी का स्वागत है आज मैं आलू 65 की रेश्पी लेकर आई हूँ इसे बनाना बहुत ही आशान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे हम 3-4 एस्टेप में तयार कर लेते हैं इसे आलू को छिल के वायल कर लेना है दू फाइनली अपने 65 तयार हो जाता है तो इस रेश्पी को आप ज़रो ट्राइ कीजिए अगर आज की मेरी रेश्पी आपको पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक केजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट करना मत भूलिए सबसे पहले हम गैज के पानी उबालने के लिए रखेंगे तो आप ध्यान से रिखिए पानी में उबाल आ चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक चमच नमक और नमक को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमने आलू को ऐसे पीषिस काट लिये हैं आप यहान से रेकिए हमने मेडियम साइट के पीष ..काट रखे हैं और इसे हम, 2 सी 3 मरग हो लिए है, जिससे इसका अस्टार्ट जो हम निकल गया है अब हम इसे पानी में डाल देंगे उबालने के लिए और इसे हम 4-5 मिनट तक तेज फ्लेम पे उबालेंगे हमें आलू को 50% ही उबालना है आलू को हमें 50% ही उबालना है आलू को हमने 5 मिनट उबाल दिया है तेज फ्लेम पे अब हम गैस के फ्लेम को आफ कर लेंगे और एक इस टेनर से आलू को ऐसे निकाल लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेर शुरू करें अब हम इसी आलू में डालेंगे एक चमच ब्लाइक पेपर एक चमच रेडशीदी पॉटर हमने आलू वालने में नमक डाला था इसके लिए हम वन फोर्थ चमच नमक डालेंगे और अब हम इसमें सार चमच कॉर्ण फ्लोर डालेंगे और इसे हम अच्छे से ऐसे टॉस कर लेंगे इससे क्या होगा आलू में जो मोस्चर है उसमें अपना कॉर्ण फ्लोर मिर्च अच्छे से लिपड़ जाएगा अगर आपको जरूरत पढ़े तो एक से दो चमच पानी डाल सकते हैं लेकिन जरूरत के लाइक इसमें मोस्चर रहती है उतने में अपनी कॉर्ण फ्लोर डिपड़ जाती है तो हमने इसे अच्छे से पोट कर लिया है अब हम दस मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे तो हमने दस मिनट तक इसे आलू को ठंडा कर लिया है अब हम एक एक आलू को ऐसे छड़नी में भर लेंगे और हम गैस के तरफ चलेंगे गैस पे हमने तेल गड़म होने के लिए रख दिया है तेल बहुत ही बढ़िया गड़म हो चुका है अब हम उसमें इस हड़नी वादी आलो को दिले के चलेंगे और अब हम इसे फ्टाई करेंगे तो एक साइट से फ्राई होने के बाद हम उसको उलट लेंगे अब हम इसे चलाते हुए अच्छी से फ्राई करेंगे जब तक एक रिश्पी होगा तब तक हम फ्राई करेंगे हमने आलो को 50% उबार लिया था 50% हमें तेल में फ्राई करना है हमने आलो को चलाते हुए ब्राउन होने तक प्राई कर लिया है अब हम इसे एक प्लेट पे टीशू पेपर रखके निकाल लेंगे तो ऐसे हम इसको घरनी से जाड़के और प्लेट में निकाल लेंगे देखिए कितना प्रंची हुआ है आवाज आ रहा है और सेम प्रोसेश से हम दुसरे भी यालो को प्राई कर लेंगे हमने चलाते हुए दुसरे बैच को भी प्राई कर लिया है इसका भी कलर अच्छा सा हो गया है अब हम इसे भी प्लेट में निकाल लेंगे बहुत ही आसानी से बन जाता है और ठाने में तो टेस्टी होता ही है अब हम गैस के फ्लेंग को आफ कर लेंगे अब हम नेक्स्ट प्रोसेश शुरू करेंगे अब हम गैस पे इल्फ प्राई पेंड रखे हैं और उसमें हम दो टेवलेश स्पून तेल डाले हैं अब हम गैस को आउन कर लेंगे और तेल को अच्छे से गरम होने देंगे तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे बारी कटा हुआ लहसुन तो ये दो चमश हमने लेट्चुन काट रखा हैं और इसे हम कुछ शेकन के लिए ऐसे स्ट्राइब कर लेंगे हम इसे ब्राउन नहीं होने देना है अब साथ में हम डालेंगे एक बड़ा हुआ प्याज जिसे हमने बाड़ी काट लिया है और त्याज के साथ हम इसे भी आदह मिनार तक हुनेंगे त्याज के साथ ही हम डालेंगे कुछ कड़ी पत्ता और यहाँ पे हम दो खोल रेट चिली डालेंगे और सबको हम अच्छे से मेक्स कर लेंगे अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चमच नमक आप टेश्ट के अमशार डालेंगे यहाँ पे हम एक चमच काश्मीदी लाल मिर्च डालेंगे सिनाति आधा समच गड़μ शाला। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कुछ सेकन्द के लिए क हमें मिक्स करना है यहीं दरने लगता है अब हम इसमें डालेंगे दही तो यहां पे एक ठोटा कटोड़ी हम दही डालेंगे और इसे अच्छे से हम बहुनेंगे तो आप ध्यान के देखिए अपनी ग्रेवी जो है गाड़ी हो चुकी है अब हम इसमें डालेंगे रेड फूट कलर यह अप्शनल है यह तो मार्केट में बेचने वाले डालते हैं या कलर बढ़ियां आये उसके लिए डाला जाता है आप चाहें तो इसे इसकी भी कर सकते हैं तो हम यहां पे एक पिंच रेल फूट कलर डाल रहे हैं और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखिए कितना सुंदर कलर आया है अब हम इसमें डालेंगे आलू जिसे हमने फ्राय किया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और शांत में हम डालेंगे फूरा चाह ब जनिया पत्ता, गैस के फ्लेम को हम आफ कर लेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे, तो आप यहां से देखिए, अपनी आलो शिक्ष्ठी फाइव बनकर प्यार है, इसका किपना प्यारा कलर आया है, और इसकी खुस्कु तो घर में फैल गई है, अब हम इसे सर्व करेंग तो अब हम एक सर्विंग बाउल लेंगे और इसमें सर्व करेंगे, आलो शिक्ष्टी फाइव बनकर तयार है, इसे आप चलो ट्राइ किजिएगा, कि खाने में बहुत ही जबरदस्त लगता है, तो फ्रेंड्स अगर आज की मेरी आलो शिक्ष्टी फाइव की पेश्वी आ करें औरेक येवान!